हर्यन सिरकार में पहली वार मंत्री बनी आर्ती रावनी अधिकारियों के साथ की बैठक आपको बता दे कि कैबिनेट मंत्री बनने के बाद आर्ती राव एक्सन मूड में नजर आ रही है आर्ती राव आज गरुगराम पहुची जहाँ उन्होंने जिला, प्रशासन और स्वास्ते वहाँ के अधिकारियों के साथ उन्होंने बैठक की है बैठक में आर्ती राव ने स्वास्ते सिवाओं को बहतर करने के दिसानर्थेश चारी किये तो वहीं लंबित समय से लंबित पड़े ओल्ड सिविल हॉस्पीटल का निर्माण कारने पूरा जल्द करने के तिसार निर्देश दिये हैं आरती राव ने इस तोरान अधिकारियों को ओल्ड सिविल हस्पीटल जो साथ सो बैट से ज्यादा का हॉस्पीटल ग्रोग्राम में पनाना है उसके टेंडर प्रिक्रिया को जल्द पूरा करने के आदेश दिये हैं साथी साथ स्री सीतलता माता मेडिकल कॉलिज के निर्मान कारणे को आगामी अप्रैल महीने तक पूरा करने के भी निर्देश चारी किये हैं आरती राव की माने तो प्राइवेट एस्पिताल की मनमानी पर नकेल कसने का काम भी करेंगे इस दौरान आरती राव ने यह भी कहा कि शीमो के पास ज़्यादा पावर रहे इसको लेकर विवेक काम करेंगी और ग्रोग्राम के स्वास्त सिवाएं बैतर हो सके उसके लिए ग्रोग्राम में PCI हॉस्पिटल बनाया जा सके उस पर विचार किया जाएगा वही आरती राव ने इस पैठक के तौरान ओल्ड सिविल हॉस्पिटल का नेरक्षन किया चर्चा हुई है आज के दिन एक तो सिविल हॉस्पिटल है जो गुर्गाओं में बन रहा है उसके टेंडर जारी हुने है उसके बारे भी हमने चर्चा की उन्होंने का एप्रिल तक काम हो जाएगा तो हम चाते हैं कि जितने ही जल से जल के लोगों को इसकी आवशक्ता है आज के दिन तो मैं चाहती हूँ कि जो भी काम पेंडिंग रहे हैं हमारी तरफ से जीमडिय की दरफ से या कहीं और से भी हम जल से जल निप्टाएं ताकि यह अस्पिताल जल से जल लोगों के काम पेंडिंग रहे हैं जी अभी तो civil hospital तो बहुत साल हो गए है चलता आ रहा है और मैंने आज पूची तो क्या हुआ था तो उनने कहा कि FAR इंक्रीस करवाना था ताकि बड़ा अस्पिताल बन सके मंदर में चार-पांच महीने और एक्स्ट्रा लग गए क्यूंकि प्लांस चेंज हुए उसके बाद बिल्डिंग तो खड़ी हो गई है मगर फिनिशिंग बाकि है आज की और फिनिशिंग बोल रहे हैं कि एप्रिल तक खतम हो जाएगी तो मैंने भी बोला कि मेने को एक पारी आप धरव जरूर लिखत में दे दें कि एप्रिल तक खतम हो जएगी ताकि इते लोगों जल्से जल्षा कि यह ज़सी को पता करने कहीं सबसे पहले Health minister बनने के बाद मैं आज की दिन इसी के लिए आई हूए उखिछ जो आट सो बेड प्लस का अस्पिताल बनने जा रहा है वो जल से जल उसका काम शुरू हो ताके हम लोगों को कि अच्छा बड़ा और बहुती मॉडन सिविल हॉस्पितल गुरगाओं और हमारे दक्षिन अर्याना कि शेतर के लोगों को के लिए खड़ा कर से कि अर्याना कि अगर बाद करें अपिस तहां कि विवाओं को बेड़न किया जाएगा आपके रिजाएगा जी आज के तिन है वो कम और सीमों पर इतनी पार नहीं है आज के दिन मैं जादा पावर देना चाहूंगी चीश मेरिकल ऑफिसर्स को ताकि अगर कोई ऐसी एक कंप्लेंट्स आएं वो जाच करे और जो अस्पिताल पाए गए गए ओवर चार्जिंग के और एक्स्प्रोइटेशन के उन प जानते है राओ इंदर जीत सिंग जी का बहुत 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 दिल से करीबी प्रजेक्ट है और मैं चाहूंगी आज मैं जा रही हूं हम अपने अद्यक्षाब जनता पाटी के अद्यक्षाब नदा साब से भी एक बेंट करेंगे और मैं उनसे चट्चा करेंगी इसके बा अगर पीजी आई हो सकता है और भाई मुकेश के साथ अगर हम साथ में एक बड़िया सा हस्पताल कोल सकते हैं तो क्यों है